दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं Hero Guy Mode on Serial के बारे में और उन Serial में जितने भी एक्टर उनकी एक्टिंग को लेकर IMD पर कितनी रेटिंग है इसके बारे में और इस Serial की IMD पर क्या रेटिंग है और भी बहुत सारी बात इस Serial के बारे में जानेंगे और एक Most Important Topic दोस्तो ऐसी बहुत सारी रहसमें चीजे हैं जिनके बारे में हमें नहीं मालूम है हमें ये भी नहीं मालूम है कि हम इंसान आये खहां से बताये जाता है कि हम पहले बंदर थे फिर उसके बाद ग्रेट होकर इंसान बने अब मैं बोलू कि ये महज एक थियोरी है तो पूरी जानकारी लेने के लिए इस वीडियो के साथ बने रहे और वीडियो स्किप ना करें इस वीडियो पूरा देखें दोस्तो मैं आप सभी का स्वाइद करता हूँ इस चैनल को और वीडियो की सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले इसके लिए बैल नोटिफिकेशन ओन करना ना भूले दोस्तो थोज हम बात करने वाले हीरोगाय दोन के बारे में और उसके अलावा हम ऐसे बहुत सारे रहस्तों और इसके बाद करें हैं जिसके को सॉल आउट हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे दोस्तों आप जैसे की जानते हो यह सीरीयल नाया नाया है तो इनमें जितने भी सबसे पहले नंदा है इनका रियल नाम है इस एक निखम सेक्ट रिट रोल में है इसले न मॉल नंदा नि वीर न के फाधर नाम है मनीश वद्वाद बिंदू इनका रियल नाम है सोनिया सिंग उसके बाद है रंजीत यानि वीर के मामा इनका रियल नाम है नितीश पंडी दोस्तों मैंने पिछला वीडियो बनाया था अलादिन वाटसफ ही रोगाय मौड़न के वह उस वीडियो को लोगों ने बहुत ज़्यदा प्यार दिया बहुत ज़्यदा कमेंट किया और बहुत ज़्यदा प्यार दे उस वीडियो को इसके लिए बहुत बहुत थैंक्यों और मैं एक्पेक्ट करता हूँ कि इस वीडियो के भी आप बहुत ज़्यादा प्यार दो के बाद इस मूवी को डायक करते है आज शर्मा एलियन सब के ब हैं बात करें तो सबस्क्राइब कर दोस्तों एक सवाल मन में अकृषर उठता है चिसमें बता है कि हम पहले बंदर थे उसके बाद हम दीरे दीरे अब ग्रेट होते गए सीखते गए और हम इंसान की रूप में भी सित हो गए दोस्तों मैं एक बात बता दू आपके बात कड़ुआ लगया पर यह सचाई यह बस महद एक ध्योरी है इसके पीछे का सच क्या है उसको हम जानेंगे और भी बहुत सारी चीज़े जैसे की बेंपायर ह मुंख्यों होते है यह जल पड़ी होते हैं एप भूद्प्रेंट होते हैं जिन जिन्थ परहर है कि यह दुन का स्चाह इस दुन्या को हम हम परजेंट में जी रहे हैं फिर भी हम सोचते फ्यूचर का सोचते हैं और इसको लेकर अपने आप पर सवाल नहीं उठाते हैं और जब सवाल उठाते तो इसका जवाब मिलता ही नहीं है झाल झाल